Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Hope सब बढ़िया होंगे। लास्ट का वीक अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स वीक आपको देखने को मिला है। जब भी आप डेली टाइम फ्रेम देखोगे तो डेली टाइम फ्रेम में आप देखोगे फर्स्ट जो आपको एक मंडे का मोमेंटम था एंड उसके बाद जो ट्यूसडे का मोमेंटम बना, वही दो मोमेंटम आपको क्लियर कट देखने को मिले, मीन सेम साइड डायरेक्शनल देखने को मिले। उसके बाद के जितने भी मोमेंटम अगर आप देखोगे यहाँ भी काफ़ी अच्छा पुल बैक, उसके बाद फिर से मोमेंटम फिजल आउट हुआ, उसके बाद छोटा रेंज। देन अगर आप लास्ट फ्राइडे का भी कैंडल देखोगे तो बहुत छोटे रेंज में मार्केट ने ट्रेड किया है। इसी तरह का स्ट्रक्चर आपको सेंसेक्स में देखने को मिला है। फिर निफ्टी bank Nifty अगर आप देखोगे तो वहाँ भी आपको काफ़ी ज़्यादा वॉल्टालिटी देखने को मिला है। तो देखेंगे इस वीक में हमें किस तरह का मोमेंटम देखने को मिल सकता है, क्या प्लान रहना चाहिए, किस तरह से हम एग्जीक्यूशन के लिए देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे सबसे पहले अगर आप वीकली टाइम फ्रेम देखोगे तो वीकली टाइम फ्रेम में जो इंपॉर्टेंट एरियाज हमने लास्ट वीक में डिस्कस किए थे, मैंने आपको कहा था कि इंट्राडे में लेवल्स ब्रेक हो सकते हैं, बट वीकली बेसिस पे हमें क्लोजिंग चाहिए। अगर वीकली बेसिस पे 24,800 के नीचे क्लोज आ जाता है तो मार्केट में लोअर लोज का स्ट्रक्चर बनना स्टार्ट हो जाएगा, तब हम थोड़ा सा वीकनेस प्लान करेंगे और हो सकता है यहाँ पे हमें 1000 पॉइंट का और एक फॉल देखने को मिले। बट उसके लिए ये लेवल हमने मार्क किया था यहाँ पे 24,800। ठीक है, अभी भी आप देखोगे तो मार्केट 24,964 के ऊपर क्लोज किया है, तो इस वीक में भी आपको वो वाला क्लोजिंग देखने को नहीं मिला है जिसमें हम मेजर बेरिशनेस प्लान करेंगे। ठीक है, दूसरा हमने डिस्कस किया था 800 से हमें बाउंस मिलता है, बुलिश प्राइस सेक्शन का फॉर्मेशन मिलता है, तो वहां से हम लॉन्ग मोमेंटम भी प्लान कर सकते हैं। तो उसी तरह का आपको ऑलमोस्ट स्ट्रक्चर बनता हुआ दिखा है। ठीक है, तो मेन लेवल जो हमने डिस्कस किया था 24,800, इसके नीचे क्लोज नहीं आया, अभी भी मार्केट ने 24,800 को होल्ड किया है, तो चांसेस रहेंगे यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा साइडवेज जाए या फिर मार्केट यहाँ से पुल बैक लेने का ट्राई करे। ठीक है, अगर मार्केट यहाँ से पुल बैक लेने का ट्राई करता है तो रिसेंट कैंडल जो बना है वो कैंडल इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस कैंडल के हाई के ऊपर अगर निफ्टी सस्टेन करता है तब हम यहाँ से लॉन्ग मोमेंटम प्लान करेंगे। टारगेट्स एरिया 24,450, 550 एंड 24,700 के लगभग हमारे टारगेट्स रहेंगे। ठीक है, उसके बाद अगर फॉलोअप मिलता है तो फॉलोअप में थोड़ा सा ये रेंज आपका ट्रैप जोन रहने वाला है। जो लेवल अभी हमने डिस्कस किया है 24,850, 800, ये रेंज आपका ट्रैप जोन रहेगा। तो उसी एरिया के लगभग आपको थोड़ा सा अलर्ट हो जाना है। अगर आप यहाँ से पहले सेल ऑफ के लिए प्लान करते हैं और ये रेंज रिटेस्ट होता है, 800 रिटेस्ट होता है, वहाँ पे आपको फिर से अलर्ट हो जाना कि यहाँ पे अगर कोई रिवर्सल साइन मिलता है तो आप अपनी शॉर्ट पोजीशन को वहाँ स्केयर ऑफ करोगे। ठीक है, इस वीक का कैंडल जो अभी वीक है, ये वीक का कैंडल अगर इसके नीचे क्लोज हो जाता है तो फिर आपको एक लोअर लोज का फॉर्मेशन बनता हुआ दिख जाएगा। फिर हम यहाँ पे ट्राई करेंगे कि हमें 24,300, 350 ये लेवल्स भी देखने को मिले और हो सकता है इसके नीचे के भी लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इसलिए आपको ये लेवल पे नजर बना के रखनी है। 24,800 वीकली लेवल पे ब्रेक होता है, वीकली लेवल पे इसके नीचे क्लोज आता है, तब हम मेजर सेल ऑफ प्लान करेंगे, एक डाउन ट्रेंड के लिए प्लान करेंगे। बट अगर ये लेवल होल्ड कर जाता है, यहाँ पे मार्केट ट्रेंड कंटिन्यूशन करती है, तो अपसाइड 24,600, 24,700 ये हमारे टारगेट्स रहेंगे। अभी जिस तरह का मार्केट ने होल्ड किया तो हमारा जो व्यू रहना चाहिए 24,800 के ऊपर बुलिश की तरफ रहना चाहिए। 800 के नीचे जब हम प्लान करेंगे तो थोड़ा सा बेरिशनेस की तरफ प्लान करेंगे, ठीक है। डेली टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो डेली टाइम फ्रेम में जो स्ट्रक्चर है वो आपको कुछ इस तरह का देखने को मिल रहा है। यहाँ पे एक बड़ा कैंडल फॉर्म हुआ था, ठीक है, जो मंडे के दिन फॉर्म हुआ था रेड कैंडल, और उसी के बीच में अगर आप देखोगे तो पूरा का पूरा वीक जो है मार्केट ने ट्रेड किया है। इसके ऊपर भी कोई बड़ा मोमेंटम नहीं है जो क्लोजिंग वाइज देखने को मिला हो, और इसके नीचे फॉलोअप आपको देखने को नहीं मिला। तो ये कैंडल आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर इसके ऊपर यहाँ पे नेक्स्ट वीक में डेली टाइम फ्रेम पे क्लोज आ जाता है तब यहाँ से हम 25,450, 500 ये टारगेट्स अपसाइड प्लान करेंगे। और इसके नीचे अगर यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम में क्लोज आ जाता है तब हम यहाँ से फॉलो अप बाइंग प्लान करेंगे। टारगेट्स एरिया 24,580, 24,450 की रेंज में रहेंगे। उसके बाद 15 मिनट टाइम फ्रेम अगर आप देखोगे तो 15 मिनट टाइम फ्रेम में भी सेम स्ट्रक्चर रहने वाला है, कहीं ना कहीं मार्केट रेंज में रहा है। तो इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स अगर आप देखोगे तो आपका जो एक इंपॉर्टेंट जोन रहेगा उसका एक ट्रेंड लाइन बन जाएगा, इसको आप मार्क करके चलोगे। यहाँ पे आपका एक ट्रेंड लाइन रहने वाला है, इसको आप मार्क कर लो। और उसके बाद जो आपका एक आर वन बनेगा उसको भी आप मार्क करके चलोगे। अगर आप लॉन्ग साइड मोमेंटम प्लान कर रहे हो तो इस आर वन के ऊपर Nifty को ट्रेड करने देना, उसके बाद हम यहाँ से लॉन्ग के लिए प्लान करेंगे। ये लेवल आपका रहेगा 25,030 पकड़ के चल सकते हो। अगर 25,030 के ऊपर 15 मिनट कैंडल क्लोज आता है, एक पोल एंड फ्लैग जैसा कुछ फॉर्मेशन बना के कंटिन्यू करता है, तब हम एक लॉन्ग मोमेंटम प्लान करेंगे। टारगेट्स एरिया 25,130, 25,200 ये आपके टारगेट्स रहेंगे। और जो रिसेंट कैंडल का हाई बना है अगर उसके ऊपर हम ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे 25,350, 450 एंड 500 तक के टारगेट्स हम प्लान कर सकेंगे, ठीक है। उसके बाद डाउन साइड के लिए अगर आप देखोगे तो रिसेंट जो लोज बने हैं वो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये लेवल आपका इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है, इसको आप मार्क करके चल सकते हो। 24,930 के लगभग रहने वाला है या 24,900 आप पकड़ के चल सकते हो। और 24,900 के नीचे 15 मिनट कैंडल क्लोज आता है, पोल एंड फ्लैग फॉर्मेशन बना के कंटिन्यूशन करता है या कुछ साइडवेज जाने के बाद कंटिन्यूशन करता है, तब आप एक सेलो प्लान करोगे। टारगेट्स एरिया 24,850, 24,800 ये रेंज में आपके टारगेट्स बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि 800 हमारा एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है, इसको आप स्टार लेवल मार्क करके चल सकते हो। अगर इस लेवल के लगभग आपको रिवर्सल साइन मिल जाता है, जैसे यहाँ पे रिवर्सल साइन था, उसके बाद आपको काफ़ी अच्छा मोमेंटम अपसाइड देखने को मिला था। तो सेम अगर यहाँ भी आपको रिवर्सल साइन मिल जाता है इस रेंज के लगभग आने के बाद, डबल बॉटम का फॉर्मेशन या कोई इनवर्स हेड एंड शोल्डर का फॉर्मेशन, कोई भी बुलिश साइन मिलता है, तब हम यहाँ से लॉन्ग मोमेंटम प्लान करेंगे। टारगेट्स एरिया फिर से 24,920, 930 फर्स्ट टारगेट रहेगा, फॉलोअप मिल जाता है 25,000 एंड 25,050, ये आपके फाइनल टारगेट्स बनेंगे। उसके बाद अगर आप Bank Nifty का Chart देखोगे तो Bank Nifty का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का रहने वाला है। लास्ट वीक में हमने जो टारगेट्स एरिया डिस्कस किए थे 50,500, ये हमने डिस्कस किया था। अगर इस कैंडल के नीचे फिर से फॉलोअप मिलता है तो आपको 52,500 तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। इस वीक के अगर आप लोज देखोगे तो 50,200 तक के लोज देखने को मिले, बट यही एरिया हमने डिस्कस किया था जहाँ पे हमने लास्ट टाइम एक ट्वीजर बॉटम डिस्कस किया था, वही एरिया इंपॉर्टेंट सपोर्ट था। और हमने ये भी डिस्कस किया था अगर बॉटम से आपको बाइंग मिलता है, जैसे Nifty में 24,800 इंपॉर्टेंट लेवल था और यहाँ भी हमने 5500 इंपॉर्टेंट लेवल मार्क किया था। वहां से अगर आप देखोगे तो बॉटम से लगभग लगभग 600-700 पॉइंट का रिकवरी भी Bank Nifty में देखने को मिला है। तो Bank Nifty का भी सेम प्लान रहना चाहिए। इस कैंडल के ऊपर मेजर बाइंग प्लान करेंगे, टारगेट्स एरिया 52,200 एंड 52,500 की रेंज में रहेंगे। और Bank Nifty का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया रहेगा वो आपको यहाँ पे 5500 की रेंज में देखने को मिलेगा। जब हम डेली टाइम फ्रेम देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम में भी आपका जो इंपॉर्टेंट कैंडल रहने वाला है, सेम कैंडल जो अभी हमने जिस तरह का कैंडल Nifty के Chart पे डिस्कस किया है वैसा ही कैंडल आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ठीक है, अगर आप देखो ये मेन कैंडल है और उसके बीच में आपको चार कैंडल बनते हुए दिखे। अगर यहाँ पे फॉलोअप मिल जाता है डेली टाइम फ्रेम में आपको इसके ऊपर क्लोज मिल जाता है तो यहाँ पे क्या चीज़ बन जाएगी, एक प्राइस एक्शन का फॉर्मेशन बन जाएगा। ये अगर बुलिश प्राइस एक्शन का फॉर्मेशन बन जाता है तब यहाँ से हम लॉन्ग मोमेंटम प्लान करेंगे। टारगेट्स एरिया 52,200, 52,500 एंड 52,800 की रेंज में रहेंगे। उसके बाद सेल ऑफ के लिए अगर आप देखोगे तो ये लेवल आपका इंपॉर्टेंट रहेगा 51,000। अगर 51,000 के नीचे हम ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं तब हम यहाँ से एक अग्रेसिव मूव डाउन साइड फिर से प्लान करेंगे। टारगेट्स एरिया 50,500 की रेंज में रहेंगे। उसके बाद 500 इस रेंज के नीचे फॉलोअप मिल जाता है या वीकली क्लोज मिल जाता है तब हम यहाँ से थोड़े बड़े लेवल्स प्लान करेंगे, मीन्स 49,000 या 48,800 ये टारगेट्स भी हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, जिस तरह का स्ट्रक्चर है अभी जो लेवल्स Bank Nifty ने होल्ड किए हैं तो फर्स्ट व्यू आपको थोड़ा सा बुलिश रखना पड़ेगा। जिस तरह का मार्केट ने इंपॉर्टेंट लेवल्स होल्ड किए हैं तो थोड़ा सा व्यू जो है बुलिशनेस की तरफ प्लान करके चल सकते हो। 15 मिनट टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो Bank Nifty का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया यहाँ पे रहेगा, इसको मार्क कर लेना। अगर इसके ऊपर bank Nifty 15 minute time frame में क्लोज करता है ये लेवल रहेगा आपका 51,650। इसके ऊपर 15 मिनट कैंडल क्लोज कर रहा है, उसके बाद कंटिन्यूशन करता है तो एक लॉन्ग मोमेंटम आप प्लान करोगे। टारगेट्स एरिया 51,900, 52,000 एंड 52,200 की रेंज में रहेंगे। सेल ऑफ के लिए अगर आप इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया मार्क कर रहे हो तो ये लेवल आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसको आप मार्क करके चल सकते हो। ठीक है, ये लेवल रहेगा आपका 50,995, मीन्स यहाँ पे 51,000 के नीचे 15 मिनट कैंडल क्लोज कर रहा है। क्लोज करने के बाद फॉलो अप ले रहा है तब आप एक सेल ऑफ प्लान करोगे। टारगेट्स एरिया 50,700, 50,440 एंड 50,380 की रेंज में रहेंगे। उसके बाद बॉटम एरियाज के लगभग जो भी इस वीक में लोज बने उसके लगभग आपको अगर मार्केट दिख जाता है, फिर से आपको वो रेंज तक मार्केट आता हुआ दिखता है तो थोड़ा सा ये ध्यान में रखना है कि कोई बुलिश साइन मिल जाए। अगर वहां पे बुलिश साइन मिल जाएगा उसके बाद जो मोमेंटम आपको बॉटम से अपसाइड देखने को मिलेगा ना वो क्लियर देखने को मिलेगा। एक इंपॉर्टेंट लेवल को बचाने के लिए काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगाया जाएगा। तो इसलिए आपको ध्यान देना है कि बॉटम एरिया के लगभग अगर आपको कोई रिवर्सल साइन या बुलिश पैटर्न का फॉर्मेशन मिल जाता है तो वहां से काफ़ी अच्छा मोमेंटम लॉन्ग साइड देखा जा सकता है। उसके बाद Midcapnifty का अगर आप Chart देखोगे तो कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा है। लास्ट वीक में हमने एक डबल टॉप का फॉर्मेशन यहाँ पे डिस्कस किया था उसके बाद काफ़ी अच्छा फॉलोअप सेलिंग आपको यहाँ पे देखने को मिला और मंडे को काफ़ी बड़ा मूव आपको डाउन साइड देखने को मिला था। उसके बाद अभी आप देखोगे तो रिवर्स करके Midcapnifty फिर से सेम रेंज में क्लोज किया है। तो वीकली टाइम फ्रेम में जिस तरह का स्ट्रक्चर है, यहाँ पे थोड़ा सा मेजर लॉन्ग के लिए वेट किया जाएगा। जब तक Midcapnifty इस एरिया के ऊपर ट्रेड नहीं करेगा तब तक हम कोई मेजर मोमेंटम लॉन्ग प्लान नहीं कर सकते। अगर इस एरिया के ऊपर क्लोज आ जाता है फिर हम प्लान कर पाएंगे, एक डबल टॉप फेलियर हो गया, उसके बाद कुछ बड़े लेवल्स आपको अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। इसके लिए अगर आप इंट्राडे लेवल्स मार्क कर रहे हो, कल इसका एक्सपायरी रहेगा, तो उसके लिए अगर आप कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स देख रहे हो तो वो जो लेवल्स रहेंगे इसको आप एक इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ मार्क करके चलोगे, ये आपका एक इंपॉर्टेंट एरिया रहने वाला है 13,065, ठीक है। 13,065 के ऊपर कोई 15 मिनट कैंडल क्लोज करता है तब हम यहाँ से एक लॉन्ग मोमेंटम प्लान करेंगे। टारगेट्स एरिया 13,220 की रेंज में रहेंगे। इसमें आप फर्स्ट टारगेट यहाँ पे 13,150 के लगभग प्लान कर सकते हो। डाउन साइड के लिए अगर आप देखोगे तो ये लेवल आपका इंपॉर्टेंट रहेगा थर्ड 12,880, ठीक है। 12,880 के नीचे 15 मिनट कैंडल क्लोज करता है तो यहाँ से आप एक शॉर्ट मोमेंटम भी प्लान कर सकते हो। टारगेट्स एरिया 12,850, 12,820 एंड 12,800 की रेंज में रहेंगे। उसके बाद एक important support area Midcapnifty का ये रेंज में बन रहा है। अगर Midcapnifty आपको थोड़ा नीचे मिल जाता है और यहाँ पे ये लेवल रिटेस्ट करता है 12,945, रिटेस्ट करने के बाद इसी एरिया पे आपको कोई बुलिश प्राइस एक्शन का फॉर्मेशन मिलता है तब आप यहाँ से एक लॉन्ग मोमेंटम प्लान करोगे। टारगेट्स एरिया 12,980, 13,000 एंड 13,040 ये रेंज में आपके फाइनल टारगेट्स रहेंगे। होप गाइस वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.